omshanti. हमारे बीच में पधारे हैं हमारे आदरणीय राजयोगी भ्राता रामनाथ भाई जी। एक हाथ हिलाकर हम आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। भ्राता जी बाल्यकाल से ही धार्मिक शास्त्रों का अध्ययन किया है, क्योंकि रूढ़िवादी धार्मिक परिवार में जन्म हुआ, लेकिन सत्य फिर भी क्लियर नहीं हुआ और इसलिए सत्य की तलाश में थे। और जब 1972 में यह ईश्वरीय ज्ञान प्राप्त हुआ तो सत्य की खोज पूरी हुई और जो सत्य यहाँ मिला उसकी गहराई में गोते लगाने आरंभ कर दिए। ज्ञान की गहराई, योग की गहराई में उतरने का खूब अभ्यास किया। साथ साथ लौकिक जॉब भी की आपने, मुंबई में मैनेजरियल पोस्ट पर थे। लेकिन जब 1978 में पहली बार मधुबन धरनी पर आना हुआ, बाबा से मिले, इस धरनी की अमिट छाप आपके दिलो दिमाग पर पड़ी और आपने अपना जीवन ईश्वरीय सेवाओं के लिए समर्पित कर दिया। तो 1978 से लेकर अब तक आप हेडक्वार्टर में रहकर तीनों ही स्थानों में अपनी सेवाएं देते हैं और देश विदेश में भी अपनी सेवाएं देते हैं, भ्रमण करते हैं। और जब से ऑनलाइन सेवाएं आरंभ हुई हैं तो बहुत ही ज़्यादा सेवाओं में बिजी हो गए हैं। डे एंड नाइट कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्लास कराते रहते हैं। इसके साथ साथ आप हमारे जो धार्मिक प्रभाग हैं उसके हेडक्वार्टर कोऑर्डिनेटर भी हैं, कि जिस प्रभाग के अंतर्गत धर्म क्षेत्र के प्रकांड पंडितों महामंडलेश्वरों से संपर्क में आना होता है। और बाबा कहता है इतना इजी नहीं है जो शास्त्रों का भूसा दिमाग में भरा हो उसको निकालना, लेकिन बाबा ने इतनी अच्छी दिव्य बुद्धि दी है कि जब उस प्रभाग के अंतर्गत धर्म क्षेत्र के प्रकांड पंडित महामंडलेश्वर यहाँ आते हैं, बाबा के ज्ञान से आप उन्हें बहुत ही सहजता से कन्विंस कर लेते हैं। न सिर्फ कन्विंस करते हैं, ऐसी अमीट छाप बाबा की, बाबा के धरने की, यहाँ की पालना की उनके दिलो दिमाग पर छोड़ते हैं कि वहाँ जाने के बाद भी वे यहाँ फ़ोन करते, हम अपनी पूजा में लगे हुए हैं लेकिन मन हमारा मधुबन में है।
तो ऐसे हमारे भ्राता जी जो बाबा का ज्ञान की छाप सब पर छोड़ते हैं, आज हम आपसे सुनेंगे कि हम अपने अमृत वेला को पावरफुल कैसे बनाएं, क्योंकि इमारत की मजबूती उसके नींव पर आधारित होती है और हमारे ब्राह्मण जीवन की इमारत की जो नींव है वो अमृत वेला है। तो हम सुनेंगे पावरफुल अमृत वेला। आदरणीय भ्राता जी।
omshanti, omshanti. जहां आप और हम बैठे हैं ये ईश्वरीय विश्वविद्यालय है, शॉर्ट में brahmakumaris कहते हैं। इसके अंदर जो राजयोग है वो तीन प्रकार से है। एक है, बाबा कहता है चलते फिरते सब कुछ करते हुए याद करो। कितना करो? आठ घंटा याद करो। तो उसकी विधि चाहिए, असंभव नहीं, सहज है। दूसरा कहा कि सर्व संबंध मेरे से जोड़ो, तो योग कर्म योग में आया, वो भी सवेरे से शाम तक आठ घंटा कर सकते हो। तीसरा है सवेरे सवेरे अमृत वेला कहते हैं, शाम को संध्या काल कहते हैं, सूर्य उदय होने से पहले, सूर्य अस्त होने के बाद। भक्ति में भी अर्घ्य देते थे। तो इस ये दो समय पर बैठकर पंद्रह मिनट, आधा घंटा, एक घंटा जो हम करते उसका नाम है तपस्या। तीनों अलग है। याद आठ दस घंटा करो, उससे विकर्म अब भी नहीं बनेंगे, लेकिन पहले जो किया हुआ है वो भस्म नहीं हो सकते, उसके अंदर इतनी ताकत नहीं है। योग सर्व संबंध जोड़ा, सर्व संबंध के कारण जो हमारे जीवन में दुख अशांति बनता है, तनाव, उससे मुक्त हो सकते हैं ना। अब भी वर्तमान कोई पाप नहीं बनेगा कि भगवान साथ है, लेकिन उससे विकर्म विनाश नहीं होंगे। तो उसके अंदर इतनी ताकत नहीं, एकाग्रता नहीं है। तो जो सवेरे समय है, शरीर को भी रेस्ट, शाम को भी सब काम हो गया, ये दो समय जो है, तो हम इंग्लिश में कहते हैं एक्टिवेट your consciousness, अपने को जागृत करो कि हर सेकंड हम शरीर में हैं।
शरीर छोड़ के एक सेकंड भी नहीं है, सतयुग से लेकर अभी लास्ट तक। तो उसको जब बैठते हो तो अशरीरी बनो, एक्टिवेट करो अपने आप को, तो उसकी विधि है। और activate your consciousness and connect with the supreme consciousness. तो उसको रोज बाबा मुरली में कहता है, अपने को आत्मा समझ, मुझे याद करो। क्यों? विकर्म विनाश करना है। हम इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में इसीलिए आए, हंड्रेड परसेंट हमारे भगवान से प्यार था, व्रत किया, जप किया, सब कुछ किया, लेकिन जो विकर्म विनाश होना चाहिए वो नहीं हुआ। उसके लिए आज बाबा ने मुरली में देखो बहुत सुंदर एक नया, मैंने भी पहली दफा सुना, एक नया शब्द यूज किया। उसका अर्थ आप सोच के रखना आज के मुरली में कि ये सत्संग त्योहार है। कोई सोचेंगे अरे त्योहार कैसे सत्संग में, तो अर्थ सहित है सोचना, ये सत्संग त्योहार है। त्योहार में क्या किया जाता है तो वो सोचना, और यहां सत्संग में क्या किया जाता है, तो ये दोनों अगर आप सोचेंगे थोड़ा पचास परसेंट पहुंच सकते हो। तो तब आया कि बहन जी ने एक टॉपिक रखा अमृत वेला। तो जब भी ये दो समय पर हम बैठते हैं और इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में राजयोग की एक विधि है, नहीं तो आदरणीय स्वामी विवेकानंद जी ने भी राजयोग सिखाया है। तो शिव बाबा आकर के कौन सा राजयोग सिखा रहा है, कोई पूछेगा तो वहां मन मना भव, मन मेरे से लगाओ, बुद्धि का ज्ञान नहीं। तो यहां माताएं भी मंदिर में जाएंगे, भगवान इस बच्चे को सद्बुद्धि दे दो, मन दे दो नहीं, बुद्धि योग है। दिल याद जो है वो बुद्धि के अंदर है, दिल से याद करो। दिल, ये दिल तो याद नहीं करता, शरीर का ज्ञान तो नहीं है, आत्मा का, आत्मा का दिल याद बुद्धि में है। दिल और दिमाग, दिमाग बहुत चलाते हो, तो याद जो है बुद्धि के अंदर। तो भगवान कौन, मैं कौन, ये सारा ज्ञान कहाँ है? बच्चा सारा साल स्कूल में पढ़ता है, अंत में परीक्षा आती है, पेपर आते ही जो पढ़ा हुआ अंदर है, पढ़ा था उसने बहुत कुछ, लेकिन अंदर रिकॉर्डिंग नहीं हुआ है, समझ में नहीं आया है, समझ बुद्धि के अंदर है। जो अच्छी तरह से ध्यान से पढ़ता है तब कहा पढ़ेंगे लिखेंगे तब राजाई। ऐसी राजाई नहीं है मैंने पढ़ लिया, मुरली सुन लिया, लिख लिया, Listening, reading is not everything, understanding. मुरली सुनने के बाद क्या समझ में आया? अगर समझदार बच्चा किसी प्रकार के प्रश्न पूछने दो, एक साल के बाद तुरंत उत्तर लिखता है। क्योंकि मैं इसलिए कहा यहां भी ज्ञान का प्रयोग योग है। जो हमने इतना साल से ज्ञान सुना, किसके लिए? उसको यूज करो। तो खास करके बहन जी ने आज कहा कि सवेरे और शाम जब बैठते हो, हमारा पर्पस कर्मातीत बनना है। कर्मातीत अर्थात उसकी निशानी, शरीर छोड़ने से पहले कभी भी इस शरीर में रहते हुए बाबा ने कहा अंतिम जन्म है, अंतिम जीवन है कलयुग में आज का, है ना। तो ये अगर है हमारा, आप दोबारा नहीं आना इधर, घोर कलयुग है, है ना, बहुत हिसाब किताब है, कर सकते हो, कोई मेहनत का नहीं, बहुत दस घंटा योग की नहीं चाहिए। ऐसे भाग्य विधाता विधि बताता है, कर्म वही, धर्म वही, शरीर वही, संसार वही, सब कुछ वही है। सिर्फ एक विधि पूर्वक करते हो तो पद्मों की कमाई जमा कर सकते हो। इसलिए कहा भाग्य विधाता है। वो विधि क्या बताता है? दुनिया में बहुत कुछ बताया, दुनिया का ज्ञान से कुछ नहीं हुआ। तो आप देखो भगवान ने आके शिव बाबा ने कौन सी विधि बताया? मुरली के लिए, योग के लिए रोज बताता है, आत्मा समझ। अभी दोनों बहनें ही दिखाए थे, हम भाई तो नहीं कहा है ना। तो कहते मुझे समझो, आपको मैं कैसे समझू? बहन जी है, ये भी बहन जी है, ये भी बहन जी है, सभी हम आत्मा है। सोचना अपने को कैसे समझो, समझने के लिए कुछ करना है, अपने आप समझ में नहीं आती है। फिर मुझे याद करो का साधु संत भी ब्रह्मांड को याद करते हैं, भगवान में लीन होना चाहते हैं, तो भी बाबा ने कहा कुछ नहीं होगा जब तक मुझे याद नहीं किया है। तो बाबा को याद क्या करेंगे? क्या याद करना है? जिससे विकर्म विनाश हो। फिर इंग्लिश में उसके लिए तीन शब्द आते हैं। जब योग में पंद्रह मिनट बैठो, एक घंटा बैठो, आधा घंटा बैठो, बैठना, बैठते ही शरीर का कोई काम नहीं, लाइन क्लियर कहा। यहां बैठे जहां पहुंचना है आपको वहां की लाइन क्लियर। जैसे फोन में नंबर डाल दिया तो लाइन क्लियर है, सीधा हेलो आता आवाज। तो आपका यहां से परमधाम तक लाइन क्लियर। उसकी विधि बताता हूं, सहज है, कोई कठिन नहीं है। फिर कनेक्शन क्लियर चाहिए। योग में तो बैठे, परमधाम भी पहुंच गए, अभी क्या करना है? तुरंत नीचे आ जाएंगे।
तो वहाँ ठहरना है, कनेक्शन जोड़ना है। तो क्या कनेक्शन जोड़े, तब चार्जिंग होगा। कितना मिनट वहाँ रहे, कितना सेकंड वहाँ रहे, वो चार्जिंग है, वो गिनती करना। बैठे वो नहीं, वहाँ पहुँचने के बाद मन बुद्धि में दूसरे कोई विचार नहीं आया। क्या विचार आया? बाप सर्वशक्तिवान है, सर्वगुणवान नहीं। कौन सी सर्वशक्तियाँ है? एक एक शक्ति लेके अगर आप कंपेयर करते हैं, हमारा बाप ये है और मैं कौन? क्योंकि बाबा ने कहा मेरे जैसे बनो, है ना। तो मेरी सर्व शक्तियों के ऊपर अधिकार प्राप्त करो तो मास्टर सर्वशक्तिवान बनेंगे। अगर एक शक्ति पर करो, लक्ष्मी के पास एक ही है, सरस्वती के पास एक ही शक्ति है, तो शक्ति मास्टर शक्तिवान बनेंगे, सर्व नहीं आएगा। आ, सर्व शक्तियाँ मीन्स कितनी? मुख्य आठ शक्तियाँ हैं, अष्ट रतन बनते हैं, विश्व महाराजन है। तो एक एक शक्ति के ऊपर अधिकार, मास्टरी। तो पहले अपने को समझो, मैं कौन समझना, नहीं तो आप एक घंटा बैठे हो विचार कर रहे हो। विश्वामित्र ने भी इतनी तपस्या किया, क्रोध को भी जीत नहीं सका। तपस्या में बैठना ही सब कुछ नहीं है, कागज धूप में रखने से कुछ नहीं होता है। वही कागज, वही सूर्य की किरणें, एक ग्लास को पकड़ो, हाथ हिलता नहीं, एक ही मिनट में भस्म कर सकते हो। विधि से सिद्धि। तो इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में विधि है, पद्मों की मेहनत नहीं है। माताजी पहले ज्ञान में आने से पहले भी रोज गरीब को खाना देती थी, कोई भिखारी आता था, साधु आता था, देती थी। अभी दो साल हो गया ज्ञान में चल रहे, अभी भी वही आता है, उसी को आज भी खाना देती है। दोनों में अंतर है। क्या अंतर है?
पहले भिखारी समझ के देती थी, अब आत्मा समझ के, बाबा का बच्चा, बाबा का बच्चा समझ के।
आत्मा दिखाई दिया? हाँ, आत्मा दिखाई तो नहीं दिया। पहले शरीर को देखते थे, वही व्यक्ति है, अभी उसको देखते अरे ये भी तो भगवान का बच्चा है, शिव बाबा का बच्चा है। शिव बाबा की याद आई, कर्म वही, शरीर वही, व्यक्ति वही, परिस्थिति वही, सिर्फ स्मृति। पद्मों की पद्मा पदम भाग्यशाली बनाते हो। मुझे याद कर, कोई कर्म करो, कुछ बोलो, कोई संकल्प करो, कुछ भी करो, पद्मों की कमाई पद्मा पदम भाग्यशाली बन सकते हो। इतनी सहज विधि है, कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है। गृहस्थ में, संसार में सब कुछ करते हुए, सब कुछ करो, कुछ छोड़ना नहीं और कुछ ऐड करना है।
तो पद्मा पदम भाग्यशाली बंदे, ब्रह्मा बाबा दो तीन, दो लड़के लड़के थे, तीन लड़कियां थी, संसार में था, बिजनेस था, लास्ट में भी 400 बच्चों को संभाला, यहां तक भी क्या बन गया, हमसे आगे पीछे रह के आगे गया। वो भी तो चार हाथ तो नहीं दिया था बाबा ने, ऊपर से बाबा ने सोना हीरा तो नहीं दिया, मैं आपको तो सेंटर बना के दिया है ना बाबा, उनको तो कुछ दिया नहीं, मेहनत ही किया है। हाँ संभव है, तो विधि चाहिए। तो उसके अंदर हमने ये टोटल देख करके सोचा कि ये दो भी पहले बताओ, दो जो पावरफुल कहा, दो शब्द चाहिए, दो एक्सप्लेनेशन चाहिए। एक, अनुभव करो। अनुभव क्या करना चाहिए? अनुभव कब होता है? क्या करने से अनुभव होता है? कि एक्सपीरियंस इज अथॉरिटी है, उसको कोई हिला नहीं सकता है। अंगद की जैसे सारे विश्व के सामने चैलेंज कर सकते हो, कोई मेहनत नहीं है, इतनी सिंपल चीज है, लेकिन हमने ध्यान नहीं दिया। बहुत टू मैंने को बहुत सुनते हैं, स्पॉइल हो जाता है। दूसरा कहा कि विश्व कल्याणकारी बनो। गुलजार दादी बोलती थी पहले, जब शुरू शुरू में हम आए तो रोज गुलजार दादी बोलती थी, बाबा कहता है, कोई भी हर हर हफ्ते में क्लास होता था कि बाबा कहता है कि विश्व महाराजन मेरे बच्चे हो। मैं अंदर ही अंदर हंसती थी, बाबा अभी तक भारत का नक्शा ही नहीं देखा, हमारा ही कल्याण होने हुआ तो विश्व का कहाँ, अंदर ही अंदर सोचती थी। लेकिन अंत में देखा सारे विश्व के कोने में चक्कर लगाया, सारे विश्व के एक एक आत्मा तक ज्ञान पहुंचाया, जिसकी सेवा किया तो उनके अधिकारी बनेंगे ना। पहले समझ में नहीं आता है। तो यहां आप समझो, अगर ये यहां बैठ के योग कर रहा है कि क्या ये विश्व कल्याणकारी करेगा? क्या इसके योग से प्रकृति परिवर्तन होंगी? ऐसे बैठने से होगा? क्या करने से होगा? विधि चाहिए, कोई मेहनत नहीं है। जो विश्व कल्याणकारी हो तो विश्व के अंदर मेरे, अगर आप साइंस ने करके दिखाया, एक मोबाइल छोटा सा दिया, दस नंबर डालो, रशिया अमेरिका के कोई कोने में एक लाख लोगों के बीच में कोई बैठा है, उसी को पहुंचेगा। साइंस ने करके दिखाया। साइंस ने आपका फोटो लेके गया, आपका आवाज लेके गया, दो किया, एक रह गया। क्या रह गया? दो काम उसने किया, एक आपके लिए हमारे लिए रखा, क्या वो क्या रखा पीयूष भाई बताओ? दो काम साइंस ने किया। आप फोटो भेजते हो, आवाज भी भेजते हो, लेकिन एक नहीं भेजते हो, वो आपका, आप और हमारा काम है। Vibrations are more powerful than the words. Vibrations चाहिए, उसको का वृत्ति वातावरण बनाता है। तो ये चेंज तब होंगी प्रकृति या सृष्टि, तो वाइब्रेशंस परिवर्तन करता है। Vibrations are more powerful. तो वृत्ति से वातावरण बनता है। फोटो भेजने से वातावरण नहीं बनेगा, आवाज से भी वातावरण नहीं बनेगा। थॉट इज एनर्जी, एनर्जी से वातावरण नहीं बनेगा, वाइब्रेशन चाहिए। वो कब बनते हैं? वो नंबर वन हमारा राजयोग है। और आप इसीलिए यहां आए हो, नहीं तो घर में भी योग करते हो। यहां पढ़ने इधर क्यों आना चाहिए? कितने सालों से कर रहे हो? यहां संगठित रूप में सबके मन में जितने बैठे हैं सबके मन में एक जैसा पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटा नहीं चाहिए। अगर एक मिनट भी सबके मन में एक जैसा विचार हो जाए, ये संगठन की शक्ति। पहले हवन करते थे कि मकान का वाइब्रेशन चेंज करना है, है ना, विघ्न को दूर करना है। अब हमारे जीवन में भी दुख, अशांति, बीमारी है, बाहर भी है, तो दुनिया को हम कुछ देने वाले दाता के बच्चे हैं। और बाबा कहते हैं मेरे बच्चे मैं भी दे नहीं सकता हूं, मैं कर्म बंधन में आएगा। मेरे मददगार बच्चे ही, कौन मददगार? योगी तो आत्मा है। धन देने वाले, तन देने वाले भी नंबर दूसरा, योगी तो बच्चे मेरे बच्चे हैं। तो उसके लिए ये दो चीज अच्छे तरह से जानना चाहिए। उसके लिए पहले ये दो बातें स्पष्ट होना चाहिए जो बाबा बताता है मुरली में। आत्मा समझ मुझे याद करो। ये कार्तिक है ना, पक्का झूठ तो नहीं? हाँ, तो आपको मैं कैसे समझू? आप समझता नाम कैसे समझो बताओ? मत आप तो दिख, दिखाई दे रहे बहन जी, तो आप कहते हो मुझे समझो, आपको कैसे समझो? मैंने भाई तो नहीं कहा। बाबा कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो। तो आत्मा बैठी थी शरीर में और कोई नहीं बैठा है, तो कैसे समझो? क्या टेक्निक, विधि क्या है? पीयूष बताएगा। पीयूष बताओ, पीयूष राजा है, देख लो दिल्ली का, बताओ कुछ कैसे समझो? पीयूष तो पीयूष, भाई तो भाई, बहन जी तो नहीं कहा मैंने। हाँ बहन जी आपका नाम, आप कहाँ से आए, आप क्या करते हो? हाँ ये बहन जी कहाँ से आई, ये बहन जी कहाँ से आई, है ना। सभी आत्माएं हैं, हर एक अपने आप को जानता है। मैं पापात्मा हूं, देवात्मा हूं, पुण्यात्मा हूं। आप कहेंगे आप ऊपर बैठे हो, आप फरिश्ते बन गए। आपने कहने से फरिश्ते नहीं बनता हूं। मैं जो हूं वो मुझे पता है, और मुझे में भी किसको पता है?
अगर ये जवाब दिया तो आप पक्का ज्ञानी हो। मुझे में भी किसको पता है? आत्मा है, न शरीर तो बोलता नहीं है।
हमारी बुद्धि को पता।
बुद्धि, तब आप कहते हो मेरा मन अशांत है, मेरे ऐसे संस्कार है। ये कौन बोल रहा है? बुद्धि के अंदर समझ है, बुद्धि के अंदर सब याद है, बचपन से अभी से मैंने क्या किया है। वो मन पूछता है मैं कौन, तुरंत बुद्धि कहते हैं मैंने बहुत पाप किया है, मैं भगवान के नजदीक कैसे, योग में बैठते नींद क्यों आ रही है, दृष्टि से दृष्टि क्यों नहीं मिल रही है, बाबा से दृष्टि क्यों नहीं ले सकते, किसने क्या किया, क्या तकलीफ है। तो पता आत्मा के अंदर बुद्धि को सब याद है, वो सत्य है, वो चैतन्य है, वो हर चीज सदा तब जागती ज्योत है, कभी सोता नहीं है, मरने के बाद भी दीपक जला के रखते हैं और सत्य बोलता है। तो अब हम कहते हैं इनर कॉन्शियस इज बाइटिंग, अंदर दिल खाता है। झूठ तो बोल के आए, कुछ बता के आ गए, लेकिन अंदर चैन से सो नहीं सकते। बाबा के कमरे में बैठो दृष्टि ले नहीं सकते, झुकता है। नहीं तो बाबा के कमरे में नींद क्यों आई? किससे मिलते तो नींद आती क्या? अंदर तब का सच्चे दिल पर साहेब राजी है। तो उस दिल को साफ करना है और सारे कल्प में ये एक ही समय है और उसमें भी अभी थोड़ा सा रह गया है, पता नहीं दोबारा पहुंचेंगे कि नहीं है, है ना। इतना थोड़ा समय और मेहनत नहीं है, सिर्फ समझना और करना। अभी आपके पास और दो दिन है, कर सकते हो। यहाँ के ऐसे वातावरण चाहिए। बहुत लोग ज्ञान योग तपस्या करना चाहते हैं, तो सभी का सहयोग चाहिए, शरीर का भी चाहिए, प्रकृति का भी चाहिए, औरों का भी चाहिए। अगर सामने कोई बैठा जुटका खा रहा है, कोई कमरे में खराटे करता है, आपको सारी रात नींद नहीं है, योग करो अमृत वेले होगा, तो सभी का सहयोग चाहिए। तो ये मधुबन में 50, 60, 70, 80% है। अगर आप बताएंगे तो आपको दूसरी जगह मिल सकता है, बाकी कहाँ किसको बताएंगे। तो ये व्यवस्था है। तो उसके लिए क्या करना है, एक है आत्मा समझना है। तो जब भी अमृत वेले और शाम को सवेरे जब भी बैठो, खास करके दो, बाकी समय भी कर सकते हो, लेकिन फिर भी ये दो समय बैठते ही एक अंदर आन दरवाजे से अंदर घुसते हो तब भी सोचना मुझे कितना मिनट बैठना है, डाइनिंग हॉल में जा रहा हूं कि योग करने जा रहा हूं। डाइनिंग हॉल में मोबाइल चालू रहेगा तो चलेगा, जब जैसे चप्पल बाहर छोड़ते हो उधर ही मोबाइल स्विच ऑफ।
आधा घंटा पहले सोच के आधा घंटे के बाद किसको मिलना है, कोई अर्ज नहीं, आधा घंटे के बाद जाना। अलार्म कुछ रखो, मुझे आधा घंटा घड़ी चारों तरफ लगे, माना समझ से ध्यान करो, दिखाने के लिए भावना श्रद्धा हो गई, समझ से करो, तब मुझे समझदार। बाबा ने अभी दो चार दिन पहले कहा था सतयुग में कौन होंगे? समझदार बच्चे। तो यहां समझदार योग्य बनाता है, ऐसे किसी को उठा के नहीं ले जाता है, समझदार बनाता है। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है। जब बैठते हो पंद्रह मिनट बैठो, पांच ही मिनट बैठो, बैठते पूछ लो मैं कौन। यहाँ के गीत बजा इधर उधर कुछ नहीं, आके अपने जगह पर बैठो, अपने एक्टिवेट करो, अपने को पूछो मैं कौन। तुरंत बुद्धि जवाब देती है, निश्चय बुद्धि जिसको पूरी निश्चय है, कैसे पता चलेगा? उसके अंदर हाँ हूं इधर उधर कुछ नहीं होगा, तुरंत बुद्धि जवाब देती है मैं सर्वशक्तिवान शिव बाबा का बच्चा हूं, मैं आत्मा हूं इतना नहीं, किसका हूं मैं? फलाने राजा का बेटा हूं मैं, मैंने फलाने भगवान का मिनिस्टर का बेटा हूं, वो फुल चाहिए। मैं सर्वशक्तिवान शिव बाबा का बच्चा, कोई दूसरे विचार मना माया रावण नींद कभी आ ही नहीं सकती, आप चाहते हुए नहीं आएगा। कि ये अपने आप बुद्धि सब इंद्रियों को कर्म इंद्रियों जीत कहा, ये बुद्धि के अंदर पावर है, समझ से जवाब दे रहा है, जागृत है। दूसरा मेरा रूप, तुरंत बुद्धि को विश्वास है, ज्ञान अपने आप विश्वास नहीं। अगर कुछ डाउट है पूछ लो, पढ़ाई करो, कलेक्ट इंफॉर्मेशन किताबों से पूछ करके आत्मा परमात्मा और जो भगवान सतयुग बना रहा है, ये तीनों का बाकी नहीं चाहिए। उसकी क्रिएशन सतयुग क्या है, कौन होगा वो उधर, कौन जाएगा, क्या करना चाहिए, आत्मा क्या है, आत्मा के अंदर मन है, बुद्धि है, संस्कार है, ये मन क्या करता है, उसकी स्टडी करो, पूछ लो, क्लैरिफाई करो। आत्मा का बेसिक बुद्धि क्या है, किसने दिल कहा, किसने और कुछ कहा, पूछ लो। बाबा है, अगर कोई नहीं चाहिए बाबा के कमरे में बैठो और बाबा से, बाबा आज अपने दिल दिमाग चित्त वृत्ति क्या क्या बोल दिया, क्या है हमारे अंदर, बाबा से पूछो। भगवान के घर में अंधेर नहीं है, कल परसों दो चार दिन के अंदर मुरली में आएगा नहीं, अपने आप कोई ना कोई क्लास किसी ने द्वारा आपको पहुंचाएगा, वो उसका काम है। अब उसने कहा मैं टीचर हूं, बाप हूं, उसको पूछ लो। नहीं कोई मिला योग्य व्यक्ति मिला पात्र, उसको पूछना, और किसी को नहीं, वो और कंफ्यूज कर देगा।
पूछना भी किसको है? तो मन क्या चीज है ये जानना चाहिए। अभी भी बहुत लोगों को पता नहीं, देखा बुद्धि क्या चीज है, ये क्या करती है हमारी बुद्धि। तीन प्रकार से काम करती है। जैसे दोनों हाथ मेरे एक ही जैसे है, इस हाथ से खाए तो क्या होगा, मेरा हाथ है ना, मेरा अधिकार है। हाँ आपका अधिकार है, लेकिन समाज में औरों के साथ रहते हो, कोई कहेंगे अरे माँ, माँ बाप ने इनको खाना खाना नहीं सिखाया, दोषी कौन? माँ बाप। ये अपने मन मर्जी से कुछ कर रहा है तो दोषी माँ बाप। तो इसके लिए सोच समझ बुद्धि का तीन प्रकार के बुद्धि काम करती है। चौथा, तीसरा संस्कार, दो प्रकार के होते हैं। फरिश्ता, फरिश्ता कहा, फरिश्ता बनो। फरिश्ता कैसे बनते हैं, कौन बनता है, कब बनता है, क्या होने से फरिश्ता बनता है? फरिश्ता का नॉलेज चाहिए। ये शरीर का डिजाइन कौन करता है? आप कहते हो मुझे लक्ष्मी बनना है, नारायण बनना है, कौन बनाएगा? बहुत कुछ पढ़ लिया, बहुत योग किया तो बनेंगे नहीं। संस्कार से संसार बनता है। संस्कार डालो, ज्ञान से नहीं बनेगा। उस प्रकार के संस्कार चाहिए, संस्कार से संसार बनता है। तो ये सब ज्ञान चाहिए, ये कलेक्ट करना, ये इंफॉर्मेशन है। तो ये समझ के अंदर भर दिया, योग में पेपर लिखना है, यहां यूज करना है। तो वो यूज करने के अंदर दो आया, एक हाँ और एक आया, पांच प्रश्न बताया, मैं कौन, यहां बैठते ही, नहीं तो व्यर्थ। बुद्धि किसी की खाली नहीं है, बहुत कुछ भरा हुआ है। तो एक सेकंड भी बुद्धि को खाली नहीं रखो, उससे बात करते रहो। तो ये मन और बुद्धि का डायलॉग पहले चाहिए, फिर आप और बाप से बात करना, दो ही काम है। अपने आप से बात करो और बाबा से बात करो। बाबा से क्या बात करना, अपने आप से क्या बात करना, ये पता होना चाहिए, और कुछ नहीं। अपने आप से आत्मा को जागृत, आत्म अभिमानी बनो, अव्यक्त बनो, अशरीरी बनो, विदेही बनो। का कैसे बनो, ये पांच नाम है। बैठते ही पांच प्रश्न है, ज्यादा नहीं। मैं कौन, आराम से, जब तक जवाब संतुष्टता से आता नहीं, सेटिस्फैक्ट्री, हाँ मैं ये हूं, तब तक आगे जाना नहीं, पूछते रहना। मेरा रूप सफेद चमकता हुआ सितारा, बिंदु नहीं, बिंदु क्या, बिंदु बहुत है। एक सफेद चमकता हुआ सितारा इस भ्रुकुट इधर बाहर नहीं है, इन बिटवीन मस्तक कहते हैं, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी ग्लैंड, उनके बीच में है, यहां नहीं, दिखाई नहीं देगा। मेरे गुण अब भी पूछो तो कार्तिक अब भी बताएगा, मैं शांत स्वरूप हूं, प्रेम स्वरूप हूं, बोलेगा ना, तो शांत हो, गुस्सा नहीं क्या कल किया, तो ऐसे ही बोल देते हो पोपट, नहीं शांत स्वरूप नहीं हो, था, है ना। था कब था? सतयुग में शांत स्वरूप था, अभी नहीं, पहले था, ये बोलना पड़ेगा। तो मेरे गुण, मैं आत्मा सतयुग में जब था बिल्कुल पवित्र था, शांत स्वरूप था, ऐसे मुझे अभी बनना है, है ना। मैं शांत स्वरूप हूं, प्रेम से मंत्र रिपीट नहीं करो, ये तोतापन हो गया ना। चौथा, मेरे कर्म, हाँ मैं आंखों से इधर उधर देखता हूं, अभी योग में बैठा हूं, इधर उधर हिलाना नहीं, रिलैक्स कहते हैं, डिटैच। आंखों से हिलाओ नहीं इधर उधर, मुख से बोलना नहीं, हाथ पाँव का कोई काम नहीं, ये शरीर अलग है क्योंकि मैंने अपने को जागृत किया। फिर पांचवा, मैं कहां से आया? सीधा परमधाम। ये पांच प्रश्न याद रखना। जैसे आपके पास मोबाइल है, मेरे पास भी है, बात कर सकते हो? कर सकते हैं? छोटू बात कर सकते हैं ना? कर सकते हैं। छोटू कर, नहीं कर सकते, क्यों
जब तक नंबर ना हो तब तक नहीं
नहीं कर सकते हो? अच्छा, तो आप शिव बाबा से कैसे बात करते हो? आप कहते हो मैं रोज बाबा से बात करता हूं, तो बाबा का नंबर आपके पास है? मुझे भी दे दो। अगर हमारा नंबर नहीं बात नहीं कर सकते तो बाबा का नंबर बाबा ने दिया आपको? दीदी ने दिया, मम्मी ने दिया, पप्पा ने दिया? नहीं, तो फिर आपका बात तो बाबा तक पहुंचती नहीं है। आज नंबर लेना बाबा से, ठीक है? तो ये पांच नंबर है। जब बैठते ही पूछो मैं कौन, मेरा रूप, मेरे गुण, मेरे कर्म, मैं कहां से आया, याद रहेगा। तो ये आत्मचिंतन, तो इसके अंदर दुनिया के अंदर चिंतन कहेंगे तो मन में चलता है, इसलिए चिंतन नहीं है यहां। चिंतन शब्द को इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में अर्थ अलग है। मैं कौन पूछना, तो बुद्धि का उपयोग होना चाहिए। तो मन बुद्धि एक होता है, एकाग्रता अपने आप होंगी, कुछ नहीं करना है। एकाग्रता रिजल्ट है, जहां मन बुद्धि दोनों एक साथ चलती है तो रिजल्ट एकाग्रता। फिर आया पांचों हो गया, पांचवा मैं कहां से आया? परमधाम। परमधाम में शिव बाबा को क्या याद करेंगे बताओ? तो आपका भी बाप हमारा भी बाप है, आप हमारे बाबा को क्यों याद करते हो? तो आपका है तो क्या है उनके पास, क्या चाहिए आपको उनसे? गलत हो गया। गुण तो देवी देवताओं का है, सोलह कला संपन्न आज ही बताया, लेकिन आपने पहले गुण कहा, हाँ तो ठीक नहीं है, उसको ठीक करना। आज के बाद गुण देवी देवता। तो शिव बाबा कौन? हाँ नहीं आपने और कौन बताओ? सागर, दूध का सागर है, पानी का सागर है, किसका सागर है? <laughs> खारा पानी है। जल्दी बताओ, नहीं तो ये कार्तिक ना हुशार है, तुरंत बताएगा। हाँ गणपति से भी बड़ा है। फेल, दोनों में फेल हो गए। सहन, आप बाबा को सहन करना पड़ेगा।
एक, गुड, एक ही। और आठ शक्तियां हैं। अभी कान खोल के सुनना, हाँ बोलो। और मुरली में रोज आता है। तब क्या कि अभी तक शिव बाबा को आप जानते नहीं हो, तब का मेरे बाबा को आप क्यों याद करते हो? आपका बाबा है तो आप जानते, मेरे पिताजी के पास दो कार है, इतनी जमीन है, ऐसे बोलेंगे ना, तो आप बाबा को जानते नहीं हो। जानते हो तो बताओ। <laughs> वो मेरा बाबा है तो मेरे बाबा को आप याद करते हो। तो शिव बाबा की आठ शक्तियां हैं। पवित्रता का सागर, शांति का सागर, नंबर वाइज है, आनंद का सागर है, ज्ञान का सागर है, दुख हरता, पहले दुख हरता फिर सुख, सुख कहेंगे शरीर का आ गया, तो दुख हरता सुख करने की, सुख प्राप्त करने की विधि बता, दुख हरता सुख करता, मुक्ति जीवन मुक्ति, लिबरेटर है ना, और भाग्य बनाने की विधि बताता है, भाग्य विधाता, तन मन धन समय श्वास संकल्प कैसे लगाओ, क्या करने से पद्मों की, पहले भी करते थे अभी भी कर रहे हो, लेकिन क्या करने से पद्मों की कमाई जमा होती है। और दिव्य बुद्धिदाता, ये आठ शक्तियां है। दिव्य बुद्धिदाता, भाग्य विधाता, दुखहर्ता सुखकर्ता, मुक्ति जीवन मुक्तिदाता, भाग्य विधाता हो गया, शा-, पवित्र शांति का सागर, आनंद का सागर, ज्ञान का सागर और पवित्रता का सागर। चार सागर है और चार उनके पास पावर्स है, पावर है ना, जो पतित आत्मा को पावन करने के, दुखी को सुखी बनाने की विधि बताता है, भाग्य बनाने की विधि बताता है। कैसे भाग्य बनेगा आपका? आप कहेंगे, जैसे जानकी दादी को कहा, बाबा मेरा भाग्य, मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, बीमार हूँ, सदा खटिया पर हूँ, मेरा क्या होगा? ये देखो दादिया इधर गए, मम्मा ऐसे गए, दादी प्रकाशमणि ऐसे बनी। बच्ची तुम्हारा भाग्य मेरे हाथ में है। अहमदाबाद मैंने पुणे में हॉस्पिटल ब-, खटिया पर सोई थी, दवाई देने के लिए कोई लेके आया, दवाई इतनी बीमार, और तुरंत मधुबन से फोन आया, जानकी को मधुबन भेजो। बाबा ने बुलाया। अरे मैं जाके क्या करूंगी, बीमार, उधर कैसे जाऊं? नहीं, बाबा ने बुलाया। तो बाबा ने कहा, बाबा मैं तो बीमार क्या कर, अरे बीमार आप हो या शरीर है, कौन है बीमार? योग की शक्ति क्या कर रही तुम्हारी, जाओ लंदन। क्या से क्या भगवान भाग्य बनाता है, इसलिए कहा भाग्य विधाता है। हम अपने रूप में देखते हैं, मैं कुछ नहीं हूं, मैं क्या हूं, वो बनाता है, क्या से क्या बना देता है, कभी सोचा भी नहीं होगा। इसलिए कहा हम अपने लेवल में देखते हैं, उसकी नजरों में।
तो इसलिए ये आठ शक्ति याद रखना, भूखना नहीं, ये नंबर है। योग में अमृत वेले पावरफुल अपने आप नहीं बने, पावर है। आत्मा को शक्ति चाहिए, शरीर को नहीं। मैं शरीर नहीं हूं, किसने कहा शरीर नहीं है? कहां छोड़ देते हो? शरीर में है। नेगेटिव अप्रोच नहीं, अपने को जागृत करो। मैं कौन, मेरा रूप, मेरे गुण। ये नंबर रोज डायल कर करना जरूरी है। आप कहेंगे दस दिन से मैं फोन कर रहा हूं इनको, रोज नंबर थोड़ी करना है, बोर हो जाएंगे। नहीं, ये बोर के सब्जेक्ट शरीर के लिए है। आत्मा बोर नहीं होती है और खुशी होती है। जितना आत्मचिंतन उतनी एनर्जी तैयार होती है, उसको कहते हैं पॉजिटिव एनर्जी तैयार होती है। तो वो एनर्जी को अगर सर्वशक्तियों से मिली, उसको साइंस ने करके दिया, दिखाया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। आपने मोबाइल में यहां नंबर डाला, वो अमेरिका लंदन कैसे पहुंच गया, कौन सी तार है? तो इलेक्ट्रिसिटी मन संकल्प शक्ति है, पावर, थॉट पावर। तो करंट सूर्य की किरणें देखो सीधा जाती है, राउंड राउंड नहीं। बुद्धि चुंबक है, फोटो भी खींच लेता है, आवाज भी खींच लेता है, सब कुछ भर लेता है, खींचता है चुंबक। मन ने संकल्प दिया मैं कौन, बुद्धि। तब बाबा ने आज का देखो मंथन, चिंतन, चिंतन मन करता है, उससे वाइब्रेशन नहीं बनते हैं। मंथन जो आज आपको कहा, भर लिया आपने कि मैं कौन, बुद्ध अंदर भर दिया, शिव बाबा कौन। जब आप पूछेंगे योग में, बुद्धि बताती है, ये मंथन बुद्धि के अंदर निकल, शिव बाबा पवित्रता का सागर है। और बाबा कहते हैं मेरे जैसे पवित्र बनो। अब बाबा से दिखाई नहीं दे रहा कुछ, बात कर रहे हो, इज ए कॉन्शियस ट्रेवल, स्मृति की यात्रा है। तो बाबा कोई विजुअलाइज चित्र नहीं, रियलाइज, पता है ऊपर है वो। तो यहां पूछते बाबा आप कहते हो पवित्र बनो, कैसे पवित्र? आप संसार में आओ पता चलेगा। ऊपर बैठ के कहते हो पवित्र बनो, क्रोध नहीं करो, तो कैसे इस परिस्थिति में कैसे बनो? क्योंकि बाबा ने पचास साल से इतनी मुरली सुनाई, किसके लिए? अंदर भरा है। बच्चे इस परिस्थिति में ऐसे चलना है, इस परिस्थिति में ऐसे चलना है, सब भरा है, यूज करो। हाँ बाबा आपने कहा था कि मोबाइल होते हुए भी गलत चीज देखना नहीं, नहीं आज के बाद बिल्कुल नहीं देखेंगे, आज भूल हो गई, दोबारा नहीं होंगी, एक दफा माफ करो। बाबा आपने कहा था कि किसी ने कुछ भी कहा तुम सहन करो, मैं बैठा हूं, मैं देख लूंगा, तुम एक शब्द नहीं बोलो, मेरे मानोगे ना, नहीं तो धर्मराज आज बोला, क्या बोला कार्तिक बताओ, कार्तिक में होशियार होता है। हाँ, तो धर्मराज के डंडे खाने पड़ेंगे। बोला अगर मेरा नहीं मानते हो, श्रीमत पर नहीं, सब बताता है वो, ये याद चाहिए। तो मुरली ऐसे पढ़ो, बुद्धि के अंदर बुद्धि मन चंचल कहीं जाता है तो नहीं आज बाबा ने ये कहा, तो ज्ञान का उपयोग, ज्ञान तो वही ज्ञानी तो आत्मा। ऐसे चाहे ऐसे पढ़े, रोज मुरली सुनी, किताब में लिखा बंद कर दिया, कल सवेरे खोले खोल दिया, वो सतयुग में आएंगे? हाँ आएंगे। आज बाबा ने कहा थोड़ा हुनर सीख करके वहाँ लेबर करके प्लेन बनाएंगे आपके लिए, मकान बनाएंगे। अभी भी मकान बनाने वाले लेबर है, है ना? तो वो नहीं है, साधारण नहीं है। मेरे बच्चे राजाओं के राजा है। राज बाबा कहता है क्या राजयोग सिखा रहा है, योग खिंचाता है, और कोई मेहनत नहीं है। एक ही बूंद बस, एक शब्द ले लो, दो भी नहीं चाहिए। सारे मुरली से आपको जो अच्छा लगा एक बुद्धि में रखो। ब्राह्मण अगर कहना चाहते हो तो, नहीं तो शूद्र है, बहुत कुछ भरेगा दुनिया में, बहुत कुछ है। रात को अगर आपको किसी ने पूछा आज बाबा ने क्या कहा, आज बाबा ने ये कहा, तब अपने दिल पर हाथ रखना, वाह वाह वाह, पहले वाह वाह नहीं, आज रात तक मुझे मेरे दिल में आप थे। हनुमान ने दिल खोल के दिखाया, तब कहा दिल से हाथ रखो, वाह वाह वाह, आज रात को इन्होंने पूछा और मुझे तुरंत याद आया, तो आप मेरे दिल में बैठे हो। दिल माना बुद्धि में बाबा का श्रीमत होना चाहिए, तो ये दिल नहीं है। तो अपने आप परीक्षा ले लो, अपने को तैयार करो, और कोई नहीं करेगा, ठीक है। और जब बैठते हो एक एक शक्ति ले लो। पहले पांच प्रश्न, बाबा आप पवित्रता का सागर, आप कहां और मैं कहां, क्या मैं सतयुग में आ सकता हूं? हो सकता है, संभव है ये। हम गृहस्थी है, परिवार वाले हैं, कोई नहीं, उसी को लेने के लिए आया हूं और कुछ नहीं करना है। सब कुछ गृहस्थ छोड़ना नहीं, बिजनेस छोड़ना, सब कुछ करते रहो, तब उसी उनको ही ले गृहस्थ आश्रम, उनको ही मेरे से बात करो। मैं सिख-, सिखाता भी हूं, पढ़ाता भी हूं, शक्ति भी देता हूं। इस परिस्थिति में क्या करो, इस परिस्थिति में क्या करो, सब सिखाता हूं। तो वो दिल के प्यार चाहिए, समझ चाहिए। सिर्फ प्यार ब्लाइंड होता है, समझ से। आधा घंटा ही, पंद्रह मिनट बैठो बस, सवेरे शाम। कल करके देखना, अमृत कल अमृत वेले भी है, शाम को भी है, कुछ नहीं करना। आठ शक्ति याद रखना, उसमें एक शक्ति ले लो, दो ले लो, आपके ऊपर है। और बैठते ही दूसरे कोई विचार, नींद नहीं आना चाहिए, ये दोनों को एक्टिव रखना पड़ेगा। और ये भी याद रखना, ये दोनों कभी भी एक होते नहीं है, यही कठिन है, दोनों सदा विरुद्ध दिशा में जाने वाले हैं। यहां ही मेहनत। तब बाबा ने कहा बच्चे मुझे याद करने की जरूरत नहीं है, सिक्सटी नाइन की मुरली पढ़ो, बच्चे ऊपर आने की जरूरत नहीं, मैं सामने खड़ा हूं, आंखें खोलो और देख लो।
नहीं, ये आंखें खुलती नहीं है, अंदर पापों का कोटिंग। नहीं तो श्री कृष्ण अर्जुन के सामने खड़ा था ना, नहीं देख सकते हो। अभी भी आप देखना, गुलजार दादी के तन में बाबा आता है, किसी ने देखा बाबा कैसे आया, बिंदु कब आया कब गया, देखा? हाँ, कई बच्चे हैं आपके दिल्ली में, एक कुमार है, अभी भी जीवित है, कहानी नहीं, कैसे बाबा आया गया देखा हुआ, अभी भी कुमार है। अभी तो सेवेंटी ईयर्स होंगे उसको शायद, मुझे दो साल पहले ही मिला, पता चला। छोटा आठ साल का था, होटल में काम करता था। तो कैसे ऐसे बाबा के प्योर बच्चे भी हैं जो पवित्र है, कैसे बाबा आया कैसे गया कब गया स्पष्ट देख सकता है। तो पवित्र हम वो नहीं देखते, मुझे दिखाओ क्या आप योग्य हो, वो दिव्य दिव्य दृष्टि कैसे पूछेंगे आप, वो भी देख सकते हो। अगर डॉक्टर ने मुझे कहा आपको शुगर है, ऐसे बोलते हो, दिखाओ, वो एक्सरे निकाल के दिखाता है। तो यहां भी आप देख सकते हो मैं पुण्य आत्मा हूं पाप आत्मा हूं, कौन सी आत्मा हूं? सेंटर में रहते हो, ब्रह्मा भोजन खाते हो, सेवा करते हो, कौन सी आत्मा हो? मुखड़ा देख ले प्राणी, कौन सा मुखड़ा? रात को स्वप्न बताता है अंदर क्या भरा हुआ है। Dreams are telling what you are. ये कहीं से नहीं, इनको देखने से आया, इनको देखने से ये हुआ, ये टेम्पररी। अंदर क्या भरा हुआ, अंदर की सफाई। अगर आज से एक महीने के अंदर एक दिन भी पांच विकारों के मिनिमम, अगर कोई कहता है पांच विकारों के एक दिन भी स्वप्न है, स्वप्न नहीं आया, कम से कम दो, काम और क्रोध, वो कह सकता है दिल से मैं पवित्र आत्मा हूं, मेरा एक बाल भी कोई हिला नहीं सकता है। तो आपका एक टॉपिक ये था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो ये मन प्रश्न करता है, ये बुद्धि जवाब देती, उससे जो निकलता है उसको वृत्ति कहा। मन जो करता है वो संकल्प है, बुद्धि के अंदर जो चलता है अंदर करंट कहते हैं उसको, अंदर ही अंदर चलता रहता है। इन्होंने मुझे ऐसा क्यों कहा, ये क्यों, ये क्या, वो अंदर चलता है। तो बुद्धि अंदर बाहर दूसरा नहीं, इनर कॉन्शियस आउटर कॉन्शियस नहीं, बुद्धि। तो उससे वृत्ति बनती है, बुद्धि जो चलाती है उसका नाम वृत्ति, उससे वातावरण बनता है। अगर वो बार बार करते हो तो पावरफुल वृत्ति, पावरफुल वाइब्रेशन दुनिया के उस कोने में पहुंचा सकते हो, वो विश्व कल्याणकारी। और वही परमधाम में बाबा के शक्ति लेते लेते करते हो तो उसको सकाश कहा। आकाश में रहकर जो पावरफुल संकल्प करते हो, चिंतन करते हो, वो एक व्यक्ति को भी दे सकते हो, एक परिवार को भी देख सकते हो, एक समाज को भी देख सकते हो।
वहाँ कितना मिनट रहे, एक शक्ति के ऊपर पाँच मिनट, आधा घंटा, पंद्रह मिनट, एक शक्ति के ऊपर गहराई में जाना। पवित्रता क्या है, शांति की शक्ति क्या है, आनंद का सागर क्या है, वो किसमें आनंद, उस पर सोचो। वहाँ रहकर उसके साथ करें, पावर हाउस से कनेक्ट रहे। संकल्प मेरे, शक्ति उसकी। बाबा इस आत्मा को शांति की शक्ति दे दो। टारगेट किया, देना न देना उसका काम, हम तो रिक्वेस्ट तो कर सकते हैं ना, हमारा अधिकार रिक्वेस्ट। वो जानता है इनको कर्मों की गति, वो उसके ऊपर है। तो ये सकाश, दूसरा पावरफुल वाइब्रेशन, पावरफुल के पावर हाउस से कनेक्ट होके चिंतन करो। तो ये जब करते हो तब देखा अनुभव होता, बुद्धि को फीलिंग होती है। आज एक सेकंड भी कोई विचार नहीं आया, मन बुद्धि के अंदर कोई हलचल नहीं। आज करंट मिला, आज शक्ति मिले, दिल खुश होता है। पहले स्वयं खुश, फिर आपका पुरुषार्थ देकर बाप भी खुश, और आपके व्यवहार, बोल, कर्म, आचरण पर संबंध में आते हो तो दूसरों को भी आपके वाइब्रेशंस। फूल कभी कहता नहीं मेरे अंदर सुगंध है आ जाओ, नहीं, खींचता है। तो वो आप एक्यूमुलेट करते हो, अपने आप खींचता, उसको कहा रूहानी स्नेह, कहना नहीं पड़ेगा। तो ये तीन चीजें प्राप्त होती है। और चौथा, अगर आप क्या देखते हो ये संस्कार बार-बार एमर्ज होता है, अगर रोज रेगुलर पंद्रह मिनट, एक दो घंटा नहीं चाहिए मिनिमम, एक महीना रेगुलर करके देख लो, वो संस्कार धीरे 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 खत्म होता जाएगा। तब आपको विश्वास होगा ये गोली खाने से ये सिरदर्द गया। अमृत वेला उठो उठो कहने से नहीं होगा। आप चाहते हो बैठते ही नींद आ गई, बैठते इधर उधर के विचार, उसके बदले सोना अच्छा है ना। प्राप्ति मनुष्य को सोना नहीं देगा, अपने आप देगा नहीं, कुछ मिल रहा है। तो प्राप्ति के लिए विधि पहले अच्छी तरह से समझो, समझ करके पंद्रह मिनट ही बैठो, एक घंटा पाव दर्द कर रहा है किसको दिखाने के लिए नहीं आए है ना, आराम से बैठो। मिनिमम हमारी आज कैपेसिटी पंद्रह मिनट, ज्यादा से ज्यादा आधा घंटा, उसके ऊपर नहीं है। और कुछ कहते हो बहुत सालों से कर रहे हो, एक घंटा, क्योंकि शरीर पुराना है, ब्रेन के अंदर बहुत कुछ भरा हुआ है, इतना खाली नहीं। तो उसके लिए शरीर को भी देखना है, एनवायरनमेंट को भी देखना है, और खींच के नहीं, because spirituality is not by force, it is by will.
स्व इच्छा से करने का रास्ता है। तो एक अनुभूति कब होती है? मन संकल्प करता है, बुद्धि अनुभव करती है। मैड व्यक्ति को बहुत मीठा खट्टा खिलाओ, पता चलेगा क्या खाया, पता ही नहीं, बुद्धि नहीं है, समझ है। तो बुद्धि कहती है ये बहुत अच्छा लगा, आज अच्छा, ऐसे करना चाहिए। तब उमंग, उत्साह, फेथ, विश्वास होता है। Where there is a faith there is a progress, उन्नति होती है। तो विश्वास के लिए विधि चाहिए, सिस्टमेटिक एफर्ट। और फिर का सका, सकाश विश्व कल्याणकारी, प्रकृति को भी आप ऊपर से देखो, ऊपर से पानी सारे सब जगह जाता है ना, सबको मिलता है। और ऊपर है तो लाइट एंड माइट हाउस का, वो क्या है लाइट एंड माइट, यही चीज है। ऊपर जाके बाबा के एक एक शक्तियों का करो। पवित्र वातावरण है, कम संग किसका है? उस सर्वशक्तिवान का संग है। संकल्प मेरा, शक्ति उसकी। अगर एक व्यक्ति को भी देख सकते हो, लेकिन एक चीज याद रखना, एमर्ज नहीं करना किसी को। एमर्ज करना शरीर आएगा ना, शरीर को नहीं है ये, आत्मा को। बाबा ये आपका बच्चा है, इसका कल्याण करो। तो दोनों चीज आई। तो इसको कहते हैं, ये साइंस ने करके दिखाया। अब हमको संकल्प पहुंचना है यहां बैठकर। तो ऐसे तपस्या करो, पंद्रह मिनट आराम से, सबके मन में एक जैसे विचार चले। कोई कमेंट्री सुन रहा है, कोई गीत कर रहा है, कोई नींद आ रही है, तो संगठन का पावर। दादी प्रकाशमणि यहां ही जब कॉन्फ्रेंस होता था, तीन दिन स्वयं पहले आके बैठते थे इसी हॉल में। मैं सवेरे शाम को छह से आठ, छह बजे के बाद दरवाजा बंद, कोई भी बात लेट आता नहीं, छह बजे एक्यूरेट आके बैठो, कोई काम नहीं करो, सवेरे अनाउंस करती थी। तीन दिन जो कॉन्फ्रेंस के लिए साधु संन्यासी कोई भी आए, बड़े बड़े ऑफिसर्स, किसके लिए आए हो? वो ज्ञान सुनने के लिए नहीं आए, उनको वाइब्रेशंस, खाना खाने के लिए नहीं आए, कुछ देखने के लिए आए, कुछ नहीं, ये अनुभव उनको हो, वो वाइब्रेशंस चाहिए, सुगंध फैलाओ। किसके लिए बैठे हो? तो यहां किसके लिए आए हो पूछना। मोबाइल में बात करना तो उधर ही रहते थे, यहां क्यों आए? Two things cannot be done at the same time. ठीक है, क्या करना चाहिए? लक्ष्य, थोड़ा समय है बहुत जन्मों का, और ये बाप पद्मों की कमाई, थोड़ा सा कुछ करो। हाँ, ये नहीं आई मुझे बैठना, वो अब किसी को इधर उधर नहीं देख लो, स्वतंत्र आप समय पर आओ, अपने जगह पर बैठो अपने को, क्योंकि अंत में कोई नहीं आएगा, तो एक को ही जाना है। तो अभी से करो, अभी अंत समय आया और ज्यादा नहीं है। ठीक है, मंजूर? समझ में आया गया? किसी के मन में कुछ, दिल में कुछ रहेगा तो बताओ, एक मिनट और। किसी का कुछ है? संतुष्ट? जी।
भाई जी, जो शरीर, जो आत्मा शरीर छोड़ के।
उसके लिए हम वाइब्रेशन दे सकते हैं।
हाँ, अब आया कि तीन प्रकार से मनुष्य शरीर छोड़ता है, general death, accidental death and suicide. General death, मुझे पचास साल हो गया शरीर छोड़ा, मुझे भी इच्छा नहीं रहने की, एक सेकंड में शरीर लेता है, तो उसको सकाश कहाँ देंगे? वो जा उधर तो पेड़ा बांट रहे, खुश है, है ना। तो नहीं, अगर मैं जीना चाहता था एक एक्सीडेंटल डेथ, तो वो आत्मा कहाँ जाएंगे? वो भटकता, उसको आपका खाना, शुभ भावना उसको चाहिए, उसको कहते हैं पितृ। ये पितृ जो है ना देते हैं, वो सबके लिए नहीं। म-, म-, इसमें भागीरथ ने तपस्या किया पितरों का उद्धार करने के लिए, आत्माओं का नहीं। पितृ कौन? जो युद्ध के मैदान में इतने लोग अकाले मृत्यु में मरे थे। गंगा क्यों, क्यों लाया? गंगा में हड्डी किसकी डालते हैं? पितरों की। पितृ वो काशी में, यहाँ गुजरात में सिद्धपुर, तो तीन जगह है। तो वो क्यों कर रहे हैं? उनको मुक्ति मोक्ष देने के लिए, क्यों उनको नहीं मिला है, हम कुछ करें। तो शुभ भावना ये सब है ना पितरों के लिए, जिनको शरीर नहीं मिला, काले मृत्यु। बाकी जनरल वो शरीर छोड़ा चला गया, उसको क्यों खींचे हम? और समझ में आया किसको करना?
दीदी, दूसरी चीज ये कि सकाश तो देना है, vibration every day, every, every second हम देते हैं।
नहीं देना नहीं इतना नहीं, पहले पूछो मेरा हाथ, हीरा सबको दान करते हो आप, लेकिन हाथ साफ है, वो पहला देखना। क्या देने की मैं विधि बताया, तो ये विधि अगर हो तो देने तो दे रहे हम, कुछ हो ही नहीं रहा, क्योंकि विधि, हाथ काले हैं, दान दे रहे हो तो काला दान कर रहे हो, मन हमारा स्वच्छ नहीं, दिल साफ नहीं, तो इन दोनों को कम से कम उस समय तो क्लीन करो, है ना। तो ये विधि सिद्ध है तो करो, नहीं तो बहुत लोग योग में बैठते ही बाबा इसका कल्याण करो, मैं विश्व कल्याण कर रही हूं, विश्व की आत्मा को दे रहे हो, कहां से दे रहे हो?
स्वयं को पहले करो।
देने के पता है, देना दान करना है पता है, लेकिन क्या दान कर रहे हो, किस आपके पास है, ये चाहिए जी।
आपने बोला भोजन भी देना है, तो भोजन क्या?
हाँ
भोजन, आपने कहा भोजन एंड वाइब्रेशन देना, भोजन।
हाँ, भोजन तो जैसे उनको ऐसे आत्मा को भोजन भी देना चाहिए कि वो खाना नहीं खाया, भटकते एक दिन, जैसे हम ब्रह्मा भोजन घर में उनका फोटो रखो, उनको क्या अच्छा लगता है वो बना, गुरुवार को एक दिन, सदा नहीं, तो बना के दे दो। और बाबा का भी फोटो रखो, बाबा को बताओ बाबा ये आपका बच्चा है, ये मेरा पति मेरा बच्चा नहीं, आपका है, अभी आपके हवाले, मैंने खिलाया पिलाया बड़ा किया सब कुछ किया, अभी आपके हवाले, अभी आप उनको खिलाओ पिलाओ, आप समझ अर्पण कर दो, नहीं तो मेरा मेरा खींचते हैं हम। तो एक दिन अर्पण कर दो भगवान तुम्हारे अलावा। कोई पूछेंगे मेरा नहीं, वो तो भगवान का था, उनके पास गया। उस दिन से दिल से अंदर से भी निकालो, बाहर से भी। तो ये कर दिया, ये अर्थ है श्राद्ध का, भोग लगाते हैं, अर्थ सहित है, लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं तो मेरा मेरा करते किसी को बताते हैं मेरे पति ने शरीर छोड़ा, मेरे बच्चों ने ऐसे करे, आपका बच्चा अभी भी है तो कल ला के देंगे तो रखेंगे, नहीं, है ना। तो वो भगवान को अर्पित कर दो, उस आपके हवाले कर दिया। जैसे सीता ने लक्ष्मण राम के हवाले कर दिया लव कुश को, अभी पिताजी देखेगा आपको, है ना, हवाले सरेंडर करना है। और भाइयों के पास कुछ रह गया? omshanti. अगर कुछ नहीं करेंगे डंडा लेके, एक टीचर भी है, एक खड़ा है, एक बैठे है, हाँ, इसलिए ध्यान देना पड़ता है।